Hello my dear students, class tenth के हिंदी के व्याकरण की रिवीजन सीरीज़ में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और इससे पहले आपको दो वीडियो दे चुका हूँ जिसमें आपको मिलने वाले हैं सूरदास के पद के कुछ क्वेश्चंस हैं। और इससे पहले आपको एक वीडियो दी थी जिसमें लक्ष, राम लक्ष्मण और परशुराम के बीच में जो संवाद है उसकी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की वीडियो थी। तो जैसा कि आपने डिमांड किया, अब इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ कि जो वाक्य से रिलेटेड, जैसे हमारे वाक्य भेद होते हैं तो किस तरह के सेंटेंसेस होते हैं, इंग्लिश में इनको सेंटेंसेस बोलते हैं। तो जैसे फर्स्ट स्टेटमेंट आप देख ही रहे हैं, आपको क्या लगता है यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? उसने अपने को भारतीय बताया। तो रचना के आधार पर वाक्य भेद पहचाने। तो यहाँ पर ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो जाता है ये ऑफ कोर्स ये बिल्कुल एक सिंपल सेंटेंस है, यानी सरल वाक्य है। अब चलते हैं क्वेश्चन टू के लिए। जो गरजते हैं वे बरसते नहीं। जो गरजते हैं वे बरसते नहीं, तो ये किस तरह का वाक्य है? तो ये सेंटेंस जो है मिश्र वाक्य कहा जाएगा। ऑप्शन आपके सामने ऑलरेडी गिवन है कि इसको हम मिश्र वाक्य की कैटेगरी में रखेंगे। जैसे आपने हिंदी में किया होगा simple simple sentences, compound sentences और कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस। तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस जो हैं वो इसी कैटेगरी में आते हैं। आप चलते हैं क्वेश्चन थ्री के लिए। वह घर आया और खाने पर और खाने बैठ गया। जहां पर भी जैसे हम इंग्लिश में देखते हैं तो ये एक कॉमन सा रूल है, उसमें आपको जहां पर एंड या ऐसे कोई वर्ड मिलते हैं वो कंपाउंड सेंटेंस की कैटेगरी में आते हैं। तो यहाँ पर हम एक बार अगर देखते हैं तो उसके बेसिस पे हम कह सकते हैं कि ये और बीच में लगा हुआ है, इसकी वजह से पहचान हो पाएगी आपको। तो ये कौन सा सेंटेंस होगा? ये ऑफ कोर्स ये संयुक्त वाक्य कहा जाएगा। ऑप्शन ख यहाँ पर राइट आंसर है। ऐसे चलते हैं आप क्वेश्चन नंबर फोर के लिए। यहाँ पहले नदी थी परंतु अब घनी बस्ती है। तो यहाँ पर रचना के आधार पर वाक्य भेद फिर से आपको पहचानना है। यहाँ पहले नदी थी परंतु अब घनी बस्ती है। यहाँ पर राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो यहाँ पर बी जो करेक्ट आंसर है ये कौन सा वाक्य होगा? यस, ये संयुक्त वाक्य की कैटेगरी में होगा। एक्चुअली में क्या होता है, जब सिंपल सेंटेंस में तो आपको ना ही कोई प्रिंसिपल क्लोज या मेन क्लोज का कोई उसमें वो होता या सबॉर्डिनेट क्लोज देखनी होती है, लेकिन कंपाउंड और कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस में यानी मिश्र वाक्य में और इसके बाद जो आपका संयुक्त वाक्य होता है उसमें आपको ये जो है दोनों ही टाइप की क्लोजेस भी देखनी होती है। तो यहाँ क्वेश्चन फोर का राइट आंसर फिर से हम कहेंगे संयुक्त वाक्य है। अब चलते हैं क्वेश्चन फाइव के लिए। पड़ोसी ने पूछा कि तुम्हारा घर कौन सा है। अब यहाँ पर कौन सा सेंटेंस होना चाहिए? पड़ोसी ने पूछा कि तुम्हारा घर कौन सा है, तो यहाँ जो राइट आंसर बनता है वो है यस, ऑप्शन यहाँ पर हम कहेंगे मिश्र वाक्य की कैटेगरी में आएगा ये। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए। वह दौड़ता हुआ घर पहुंचा।
अब दौड़ता हुआ घर पहुँचा तो ये कौन सा सेंटेंस होना चाहिए? तो ये सेंटेंस जो है ये ऑफ कोर्स ये सिंपल सेंटेंस है, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि यहाँ कोई और जो है टाइप का कोई बीच में कंजक्शन वगैरह यूज़ नहीं किया हुआ, एक साधारण वाक्य है, सरल वाक्य है ये। वह दौड़ता हुआ घर पहुँचा। अब चलते हैं क्वेश्चन सेवन के लिए। मेरी इच्छा है कि मैं शिक्षक बनूं। अब मेरी इच्छा है कि मैं शिक्षक बनूं, यहाँ पर आप देखिए एक सेंटेंस ऐसा है जो कंप्लीट है लेकिन दूसरा उस पर डिपेंड करेगा, जैसे कि मैं शिक्षक बनूं। तो यहाँ पर इसलिए आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, सिंपल सेंटेंस की कैटेगरी में तो नहीं आता। तो ये ऑफ कोर्स ये जो है वो सरल वाक्य नहीं है, ये एक मिश्र वाक्य का एग्जाम्पल है, ऑप्शन ग यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट के लिए। सुबह से गा गा कर वह थक गया, तो यहाँ पर कौन सा जो है वाक्य आना चाहिए, आप बताइए राइट आंसर क्या होगा। सुबह से या सुबह से गा गा कर वह थक गया, तो ये बिल्कुल इसमें कोई कंजक्शन वगैरह यूज नहीं है, तो ये सरल वाक्य का एग्जाम्पल है, तो यहाँ पर भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कठोर बनो परंतु सहृदय बनो, इसका सरल वाक्य निम्नलिखित में से कौन है। अब जैसे ये सेंटेंस आपको गिवन है, ये वाक्य गिवन है, तो आपने इसका साधारण वाक्य बनाना है, सरल वाक्य बनाना है, इसमें से कौन सा ऑप्शन आपको लगता है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा वो, तो वो राइट आंसर हमारा बनेगा जो सरल वाक्य की कैटेगरी में आए वो है कठोर बनकर भी सहृदय बनो, ऑप्शन ग यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन टेन के लिए। राम आया सब प्रसन्न हो गए, मिश्र वाक्य में इसका उत्तर है। राम आया सब प्रसन्न हो गए, मिश्र वाक्य में इसका उत्तर है, तो ऑप्शन आपके सामने है और बताइए राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर हम कहेंगे जो करेक्ट आंसर बनेगा यस, इसको हम थोड़ा सा मिश्र वाक्य की कैटेगरी में लेकर आना है। तो जैसे ही राम आया वैसे ही सब प्रसन्न हो गए, तो ऑप्शन का यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर बनेगा इसका। अब चलते हैं क्वेश्चन इलेवन के लिए। ममता आई और चली गई, वाक्य का सरल रूप चुने, यानी अगर जो इसको आप ये क्योंकि कंपाउंड सेंटेंस की कैटेगरी में है, संयुक्त वाक्य बना हुआ है, तो इसको हमने सरल वाक्य में बनाना है। तो यहाँ राइट आंसर क्या होना चाहिए, यस, यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा ममता आकर चली गई, क्योंकि और अगर लगाएँगे जैसे खा ऑप्शन में आ रहा है तो और से फिर ये संयुक्त वाक्य ही बन जाएगा। आपको सिंपल सेंटेंस बनाना है, ममता आकर चली गई, तो ऑप्शन ग यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के लिए। जैसे ही मालिक ने इशारा किया गाड़ी चल दी, ये वाक्य का भेद है, ये कैसा वाक्य है, फिर से ऑप्शन आपके सामने गिवन है और राइट आंसर बताइए। जैसे ही, तो जैसे ही जब पहले भी एक एग्जाम्पल आया है तो ये किसकी, यस ऑफ कोर्स वो हम कहेंगे मिश्र वाक्य की कैटेगरी में आता है। जैसे ही मालिक ने इशारा किया गाड़ी चल दी, so this is an example of मिश्र वाक्य।
अब चलते हैं क्वेश्चन थर्टीन के लिए। मेहमान आए, सभी प्रसन्न हो गए। मेहमान आए, सभी प्रसन्न हो गए तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या होना चाहिए? तो ऑप्शंस के बेसिस पे इस वाक्य को आपको क्या करना है? संयुक्त वाक्य में इसका रूपांतरण करना है, संयुक्त वाक्य में। तो यहाँ पर क्वेश्चन थर्टीन का जो राइट आंसर बन रहा है वो यस ऑफ़ कोर्स आपने देखा ही होगा, सभी के सभी संयुक्त वाक्य के अंदर और हम बीच में एक कंजक्शन के तौर पे लगा रहे हैं तो हम कहेंगे मेहमान आए और सभी प्रसन्न हो गए। ग ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन फोर्टीन के लिए। जैसे ही घटना के बारे में सुना, वैसे ही सभी हताश होकर झुंझलाने लगे। सरल वाक्य में इसका रूप है। अब ये तो एक तरीके से मिश्र वाक्य की कैटेगरी में है, लेकिन हमें इसको सरल बनाना है। तो सरल वाक्य का एग्जाम्पल यहाँ पर क्या हो सकता है? यस, यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनता है, क्योंकि हमें इसको सरल वाक्य में कन्वर्ट करना है तो का ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। घटना के बारे में सुनकर सभी हताश होकर झुंझलाने लगे। ऑप्शन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं यहाँ पर अब। मूर्तिकार ने सुनकर जवाब दिया, संयुक्त वाक्य में इसका रूप है। इसको हमें अब संयुक्त वाक्य में कन्वर्ट करना है। मूर्तिकार ने सुनकर जवाब दिया तो हम कहेंगे राइट आंसर यहाँ पर बनेगा, क्योंकि और लगा दिया तो समझिए संयुक्त वाक्य हो गया। तो यहाँ ऑप्शन बिल्कुल क्लियर है, ग ऑप्शन, मूर्तिकार ने सुना और जवाब दिया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए। यद्यपि वह विद्वान है फिर भी हठी है। अब संयुक्त वाक्य में रूप होगा। यद्यपि वह विद्वान है फिर भी हठी है, इसका संयुक्त वाक्य का रूप क्या हो सकता है? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन क, वह विद्वान है किंतु किंतु हठी है। तो ऑफ कोर्स यहाँ पर क ऑप्शन संयुक्त वाक्य का एग्जैक्ट जो है रूप है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन के लिए। यदि वर्षा न हुई तो अकाल पड़ जाएगा, रचना के आधार पर वाक्य भेद बताएँ। तो ये किस तरह का वाक्य है? तो ऑप्शंस आपके सामने गिवन है और राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर जो राइट आंसर बनता है वो है यस, मिश्र वाक्य का एग्जाम्पल है। यदि वर्षा न हुई तो अकाल पड़ जाएगा, ये एक मिश्र वाक्य है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, माँ ने कहा था कि लौटते समय फल लेते आना, प्रधान उपवाक्य कौन सा है? अब मैं जैसे आपको बोल रहा था प्रिंसिपल क्लोज यानी प्रधान उपवाक्य इन्होंने यहाँ पर पूछ लिया कौन सा है। तो अब बताइए, माँ ने कहा था कि लौटते समय फल लेते आना, तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? यस ऑफ कोर्स यहाँ पर हम कहेंगे माँ ने कहा था, वो हमारा प्रधान जो है वाक्य है, उपवाक्य है। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के लिए। यह वही लड़का है जो बोर्ड परीक्षा में प्रथम आया है। वाक्य में विशेषण उपवाक्य छांटें, विशेषण उपवाक्य आपको बताना है। यह वही यानी आपको एडजेक्टिव क्लोज बतानी है यहाँ पर। वह यह वही लड़का है जो बोर्ड परीक्षा में प्रथम है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है यस, बोर्ड में प्रथम आया है।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। जब आग लगती है तभी धुआं उठता है, क्रिया विशेषण उपवाक्य इसमें से कौन है? जब आग लगती है तभी धुआं उठता है, क्रिया विशेषण उपवाक्य इनमें से कौन है? तो ऑप्शंस के बेसिस पे यहाँ पर जो राइट आंसर है वो क्या है? यस ऑफ कोर्स हम कहेंगे जब आग लगती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो आपके साथ डिस्कस किए गए हैं, क्योंकि ये कल ही आपका पेपर है तो एक रिवीजन सीरीज है, आप अपनी नॉलेज चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं आपके कितने क्वेश्चंस राइट हैं। और नो डाउट मैं ये बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं कहूँगा कि एक सैम्पल पेपर की एक कॉपी है, ऐसा नहीं है कि इतनी जल्दी मैं अभी क्वेश्चन तैयार कर लूँगा, बिकॉज आपने कल ही डिमांड की तो मैंने फिर भी आपके लिए चलो एक प्रैक्टिस सीरीज़ के लिए क्वेश्चन डाल दिए थे। और आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना मत भूलिएगा, वहाँ पर आपको कुछ और लिंक्स भी मिलेंगे। So thank you very much and have very nice day.